पॉइजनस एक्ट हम पढ़ेंगे आज। पॉइजनस एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस, मतलब पॉइजनस एक्ट जो बनाए गए थे वो उन्नीस सौ उन्नीस में बनाए गए थे। This act was passed with a view to control import possession, मतलब अधिकार हो गया, फॉर सेल ऑफ पॉइजन। यह एक्ट सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा बनाया गया था। कितने पॉइजनस ड्रग को import, distribute, sale and storage कर सकते हैं, ये स्टेट गवर्नमेंट देखता है। लिस्ट ऑफ पॉइजनस सब्सटेंस, मतलब कौन कौन से लिस्ट हैं। लिस्ट ए में आ जाएगा arsenic, atropine, belladonna, barbituric acid, morphine, coca, cocaine, digitalis, lead E T C. और लिस्ट बी में आ जाएगा oxalic acid, sulphonic acid, zinc chloride, chloroform, mercuric. Poisonous act का ऑब्जेक्टिव देख लेते हैं। ऑब्जेक्टिव मतलब इसका उद्देश्य। To regulate and control the import, possession and sale of poisons. Poisonous substance को इंपोर्ट या सेल कैसे कर सकते हैं, उसको रेगुलेट करना, कंट्रोल करना। Central government regulate of import, central government जो होता है वो इंपोर्ट को रेगुलेट करता है। State government regulate possession for sale of poisonous. State government has the authority to regulate the possession and sale of any poisons. अगर पॉइजनस सब्सटेंस को सेल करना है स्टेट में तो उसी स्टेट के गवर्नमेंट का परमिशन होना चाहिए। किसी भी पॉइजनस सब्सटेंस को सेल करने के लाइसेंस स्टेट गवर्नमेंट का अथॉरिटी देता है। एक पर्सन की एक लिमिट बनाई गई है कि वो कितना सेल कर सकते हैं। लिस्ट ए के लिए अलग लाइसेंस बनवाना पड़ेगा और लिस्ट बी के लिए अलग लाइसेंस होता है। Maintain register of sale, sale के जो रजिस्टर होता है उसको मेंटेन करना होता है। कितना खरीद रहे हैं और कितना बेच रहे हैं इसका रजिस्टर बनाना पड़ता है। जो पॉइजन्स जितना खतरनाक है उत-, उतनी ही अच्छे से उसे पैक करेंगे। जैसे बहुत ज़्यादा खतरनाक है तो उसको दो तीन पैकेजिंग मटेरियल में उसे पैक करेंगे। इसका ऑफेंसेस एंड पेनाल्टीज देख लेते हैं। ऑफेंसेस जैसे हो गया नियमहीन, मतलब बिना नियम के काम कर रहे हैं। इंपोर्ट विदाउट लाइसेंस, बिना लाइसेंस के इंपोर्ट कर रहे हैं। Breach of condition of licence, licence में पॉइजन्स की लिमिट को तोड़ रहे हैं। मतलब जैसे उसमें दिया है पचास प्रोडक्ट को हम सेल कर सकते हैं, तो अगर हम सौ प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो वो नियम तोड़ना में आ जाएगा, मतलब लिमिट को तोड़ रहे हैं उसके हम, तो उसका पेनाल्टी क्या होगा। पहली बार तीन महीना का जेल होगा और हो सकता है। दूसरी बार छः महीना का जेल होगा, एक हज़ार जुर्माना या फिर दोनों हो सकता है। इम्पोर्ट ऑफ पॉइजन्स देख लेते हैं। Central government authorities to to regulate the import of the poisons. Not import of without licence, बिना लाइसेंस के इंपोर्ट हम नहीं कर सकते हैं। Licence issue by central government, licence जो इशू होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के थ्रू ही होता है। पॉइजन्स का लाइसेंस कई प्रकार के होते हैं, जैसे कम अमाउंट में इंपोर्ट करने के लिए अलग, ज़्यादा अमाउंट में इंपोर्ट करने के लिए अलग अलग लाइसेंस बनवाने पड़ते हैं।